बसकार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है अप सभी का मेरे इस YouTube चैनल स्मार्ट टेग में दोस्तों आज हम बात करेंगे GST Registration के बारे में की GST Registration होता क्या है और कि लोगों को जरूरत होती है GST Registration की और क्या हमें लाब होती है GST Registration से और किस तरह हम अपना GST Registration जो होता है उसे कर सकते हैं अपने घर पर ही उसकी क्या क्या प्रोसेस होती है आज मैं आपको पूरी डीडेस देने वाला हूं तो चली शुरुवात करते हैं दोस्तों और दोस्तों सुरुवात करने इस पहले हर अबर बार की तरह मैं इस बार भी आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सबिस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे इस चैनल को सबिस्क्राइब कर लेजीगा क्योंकि मैं अपने इस चैनल पर और और जादों कि जीएस्टी रेजिस्ट्रेशन उन लोगों के लिए जरूरी होता है जिनकी आय सालाना इंकम 20 लाग से अधिक है उनके ब्यापार या बिजनेस सौफ या फिर किसी भी जॉब वैपसाइट के जरी अगर उनकी आय 20 लाग से अधिक आती है तो उनका जीएस्टी र रेजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले तो हमें एक ओनलाइन फॉम भनना होगा आपको घर पर ही इस फॉम को भनने की सारी सुग्दाएं उपलब्त कराई गए इसके बाद आपको अपना फॉम भरकर नगरपाल का या नजदी की इंकम टैक्स विभाग में आपको नोटिस दिया जाएगा और आपका परफेक्ट होगा फॉम तो आपका कोची एक हपते या दू हपते में चनरेट होके तयार होके आपको अपनी नजदी की नगरपाल का या ब्लोग जहां पर भी आपका तहसील हो बहां से आपको आपका रेजिस्टेशन सेटिफिकर आपक गुगल ऊपन की लेते हैं ब्राउजर पर अГशर पर गुगल ऊपन करने के बाद हमें यहां पर विलीन थी आपको पर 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 आपको हू कर लेना हैं और यहां पर Quick Link दीकि की Right Side में आपको Quick Link का Option मिल आओगा तो यहां पर आपको GHD Online Registration यहां पर Click करना है ठीक है ना तो आपके सामने GHD का जो Form होता है वो पूरा खुल कर सामने आ जाएगा और उसी आपको भरना होता है सबसे पहले तो आपको जो सबसे पहले तुछ आपका是ht his स्टैप होता है बहां पर आप से आपको एक temporary reference नंबर जनरेट करने का options लेथा है तो आपको यहाँ से temporary reference नंबर जनरेट करने हैं तो आपको यहाँ पर केंपको c cambi hill करने होते पहली इसके बाद आपको अपना pencard पर लिखा हुआ नाम ठीक है ना capital अक्षो के जो pencard पर सही नाम लिखा होता है वही आपको यहां पर डालना है अगर आपकी संस्था का है pencard तो आपको अपना नाम डालना है ठीक है ना के नियुक्त रड़ कन रेंक होड कैा इमधी आईडी दीना इसके बाद आपको यहां पर मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहां पर पिक्चर कोड देख रहा होगा जैसे पिक्चर इमा पर देख रहा है दो के लिए options आएगा तो आपके पास आपके मॉबाइल नंबर और करेंट इमेल आइडी पी जो कि आपने अभी डाली थी इमेल आइडी ओ और जो कि आभी आपने मॉबाइल नंबर डाला था उन दोनों पर ही एक पास्वर्ड पराप्ट होगा ठीक है न तो उन दोनों पर ही अलग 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 OTP पराप्ट होगा OTP मतले बंट टाइम पास्वर्ड जो कि 10 मिनट के लिए बैलेड होता है तो उसे आपको डाल देना है दोनों को email id का email id की जगह पर password डाल देना है और mobile का OTP mobile की जगह पर डाल देना ठीक न और process कर देना है तो आपके पास एक temporary reference number आपका generate हो जाएगा जो कि आपको 15 दिन के लिए valid होगा ठीक है न तो इन 15 दिन के अंदर अंदर आपको सबसे पहले अपना form खोल कर देखना है और इसके बाद आपको बही चीजों का arrangement करके और 15 दिन के अंदर अंदर आपको form अपका submit करना होता है अगर आप 15 दिन के अंदर अंदर अपना form submit नहीं करोगी तो आपको जो reference number होता है वो उसकी date expired हो जाईए और उसको काम नहीं करेगा तो आपको दुबार reference number generate करना होगा ठीक ना क्योंकि मैं अपना पहले से ही reference number generate कर चुका था तो मैं आपको login करका दिखा था ठीक है लोगन करने के लिए हम यहाँ पर temporary reference number TRN पर click करेंगे और यहाँ पर reference number डालेंगे और यहाँ पर picture ID डालेंगे ठीक है ना तो दोस्तों जैसे ही आप login के लिए यहाँ पर click करोगे तो आपके सामने आप mobile या email ID पर पर एक password आएगा तो आपको वो OTP डालना होगा ठीक है ना इस तरह का कुछ page आपके सामने खुल कर सामने आएगा ठीक है ना Oregon जो originalya आपके फूर्म की full information शुथी डालने के लिए आपकी सामने खुल कर सामने आजाएगई तो जैसे ही एह information आपके सामने आ जाए तो आपको यहाँ पर सारे जो details होती है डालने के लिए वो आपको डाल देनी है ठीके ना जैसे कि मैंने बोला था कि आप पहले भी check कर सकते हो कि किनकी जरूरत पड़ेगी है मैं तो जैसे कि अगर जहाँ पर भी आप कुछ समझ ना है तो आप मुझसे पूछ सकते हो वो आपकी business related चीज ही यहाँ पर आपसे मांगी जाएगी जो कि आपके पास हो तो ठीक है ना हो तो आप कुछ ना भरे जहाँ पर इस्टाल लगा हो जैसे कि district पर यहाँ पर इस्टाल लगा है बही column भरने जरूरी होती है और जहाँ पर आप जहाँ पर आपकी जरूरत नहीं होती कि कुछ भी details भने की बहुत चीज ना भरे ठीक है ना तो जैसे कि यहाँ पर आपको trade name ठीक है ना तो trade name पर आप अपनी shop जैसे कि मैंने पहले गुला तो shop shop का जो नाम है आप बहुत डाल सकते हो और नाम बगरा नहीं है तो आप पर यहाँ पर अपना आप business का type select कर सकते हो ठीक है ना तो जैसे कि आप प्रोप्राइडर हो गवर्मेंट गवर्मेंट डिपार्टमेंट है private company है आपकी यहाँ सौफ है कुछ भी है तो आप यहाँ पर select कर सकते हो इसके बाद आपको यहाँ पर district select करना होगा यहाँ पर फिर जैसे कि मैं यहाँ पर भूपाल select की लेता हूं जो भी आपका लगता हो इसके बाद आपको division code select करना होगा जैसे कि मैं यहाँ पर division code सागर select की लेता हूं और इसके बाद आपको यहाँ पर अपना जो भी आपर नजदी की हो center उसको select कर लेना है इसके बाद आपको यहाँ प आप एक swap की पर हो तो आपका swap की पर का एक आपका गुमास्ता या registration number कुछ होगा तो जैसे की गुमास्ता होगा अगर आपका आपकी swap है या फिर आपकी factory है तो factory का कोई registration होगा जब आपने start की थी फ्रैप factory तो उसका कोई registration certificate होगा तो यहाँ पर आपको उसी की type select करना है यहाँ पर उसकी registration की date डालनी है और इसकी expired date डालनी है ठीक है ना और यहाँ पर आपको बही process करनी है और यहाँ पर आपको अपना registration का type select करना है और यहाँ पर date select करनी expired date और बही चीज़ आपको यहाँ पर करनी है ठीक है ना और उसी रेजिस्टीशन से रिलेटिस चीज़े डालने हैं आपको कि कौन सा रेजिस्टीशन है आपका रेजिस्टीशन नमबर डालोगी या सर्विस टेक्स नमबर डालोगी किस चीज का नमबर डाल लेगो आप रेजिस्टीशन का ठीक है न तो और यहाँ पर आपको रेज फाइल या जी पीजी फाइल इसके नकौपी आपके साम अप्लोट करने को आगी तो आपको यहाँ बाद आपको देखिये इसके बाद और यहां पर भी आपको उसी तरह की options विलेंगे फिर यहां पर आपको अपना contact number डालना है कि कैसे आपके business को contact किया जाग सकता है और क्या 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 quantity है आपके जो आपका business है उसमें product क्या quantity है ठीक है इसके बाद आपको अपना address डालना है business का पूरा कहां तक फैला हुआ है ठीक है ना और यहां पर good and service जो good and service tax का जो होता है आप कितना पे करते हों कितना नहीं करते हों आपका good and service का एक आप नंबर भी होगा तो आप वो search करकर भी अपना वहां पर select कर सकते हूँ अपने product को और feel कर सकते हूँ अपने form को यहां पर आपको अपना bank account की details डालने होग यहां पर आपका state certified information डालने हुई ठीक ना इसके बाद आपको verify करना होगा और verify करने के बाद आपके सामने एक form आएगा ठीक है ना तो उस form को print out निकाल कर आपको अपने नगरपाल का या नगरपाल का या फिर आपको अपने income tax department में जमा करना है ठीक है ना इसके बाद जो officer HR होते हैं वो आपके form को जाचेंगे परकेंगे और अगर कोई कमी दिखी तो वो आपको notification दे कर इसी साइट पर status के जरी आपको सूचना करते रहेंगे कि क्या कमी रहे गई है आपके form में और कहां तक आपकी form की process पहुची है ठीक है ना दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो मैं यही खतम करना चाहूंगा और दोस्तों अगर आपको कहीं पर भी किसी भी तरह की कोई दिक्कत आया कोई परेशा नहीं हो तो आप मुझे comment box में बता सकते हो मैं आपकी पूरी मदद करूंगा और दोस्तों जान इस पहले आगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो like को subscribe करना मत भूलेगा चली दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में धन्यवाद